आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे पूछा गया है कि यहाँ पर ए और बी फ्लूइड है दो तरीके के जो हमारी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व होते हैं। Fluid A and fluid B. Fluid A के कैरेक्टरिस्टिक है कि कलरलेस होता है, लेस ऑक्सीजन भी होता है, इसमें लेस प्रोटीन होता है। Fluid B जो होता है ना, ये ज़्यादा कलरफुल होता है, इसमें ऑक्सीजन भी ज़्यादा होता है, प्रोटीन्स भी ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। हमें ए और बी फ्लूइड बताने हैं। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। हमारी बॉडी में जो मेन दो फ्लूइड ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं वो एक तो होता है ब्लड। ब्लड जो हो जाएगा वो fluid B हो जाएगा क्योंकि ये कलर्ड भी होता है, ये ऑक्सीजन भी कैरी करता है आरबीसी के थ्रू, इसमें प्रोटीन भी ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है। और जो fluid A हो जाएगा वो हो जाएगा लिम्फ। Fluid A, lymph जो होता है कलरलेस होता है, इसमें क्योंकि मोस्टली क्या प्रेजेंट होता है, वाटर एंड प्लाज्मा प्रेजेंट होता है और वाइट ब्लड सेल्स इसके साथ प्रेजेंट होते हैं, डब्ल्यूबीसी, थोड़े से प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, थोड़े से फैट के ग्लोबुल्स इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो लिम्फ और ब्लड ये दो मेन हमारे अंदर ट्रांसपोर्टेशन के लिए फ्लूइड्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट में हमसे पूछा गया flow chart के थ्रू हमें बताना है movement of fluid A, fluid A का यानी लिम्फ का हमें बताना है from the intercellular spaces to the main circulatory system. Main circulatory system कहाँ से स्टार्ट होता है हमारा, हार्ट से। तो हमें intercellular spaces से होता क्या है, देखो जब ब्लड ट्रेवल करता है ना तो ब्लड के थ्रू जो छोटे छोटे से छोटे छोटे से प्रोटीन्स होते हैं, छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं, और कई बार क्योंकि कैपिलरीज में हमारे पोर्स प्रेजेंट होते हैं तो उसके थ्रू वो intercellular स्पेस में पहुंच जाते हैं। अब intercellular स्पेस में हमेशा नहीं रहते, वहां से भी एक फ्लूइड जो होता है पिकअप कर लेता है उसको, और वो होता है लिम्फ। तो लिम्फ क्या करता है, intercellular स्पेस से पिकअप कर लेगा जो भी लिम्फ जो होता है पिकअप कर लेता है जो भी मॉलिक्यूल्स उधर प्रेजेंट होते हैं। अब ये लिम्फ जो होता है फ्लूइड ये जाता है, मिलता है कैपिलरी से, जैसे हमारा ब्लड जो होता है वो पहले कैपिलरीज में ट्रेवल करता है, फिर ये कैपिलरीज जाकर के बनाती हैं वेसल्स, वेसल्स में चला जाता है फिर ये लिम्फ, जैसे हमारे ब्लड में वेसल्स होते हैं कैपिलरी से वेसल्स वीन्स बनते हैं, वैसे ये बना देता है कैपिलरी से वेसल्स। वेसल के बाद ये जाता है डक्ट में, डक्ट्स बने हुए होते हैं, या उससे पहले हमें बोलना चाहिए नोड्स में जाता है, उससे पहले नोड्स होती हैं, लिम्फ नोड्स हम बोलते हैं। लिम्फ नोड के अंदर ना बहुत जाल जैसा सिस्टम होता है, जैसे अगर लिम्फ के अंदर कोई भी अगर एंटी बैक्टीरिया, कोई सॉरी बैक्टीरिया अगर प्रेजेंट होगा, पैथोजन प्रेजेंट होगा, तो नोड्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं बहुत सारे डब्ल्यूबीसी, मैक्रोफेजेस, ये सब चीज़ें इम्यून सिस्टम के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इधर प्रेजेंट होते हैं और वो इनको वहीं पर मार देते हैं। तो नोड्स के बाद फिर ये आगे ट्रेवल करते हैं, नोड्स के बाद जाते हैं डक्ट में, लिम्फ ट्रेवल करता है डक्ट्स में, डक्ट्स के थ्रू ये जाता है हार्ट के पास आ जाता है। अब ये किसके थ्रू, लेफ्ट सबक्लेवियन Subclavian vein, left subclavian vein से पहुँच जाता है सुपीरियर वेना कावा में, हार्ट के सुपीरियर वेना कावा। अब ये सारा जो लिम्फ होता है ये ट्रांसफर कर दिया जाता है ब्लड के अंदर, यहाँ से हार्ट के थ्रू, क्योंकि ये तो हार्ट का पार्ट होता है। अब ये सारा ट्रांसफर कर दिया जाता है ब्लड में और अब ये ब्लड में पहुँच जाता है और वापस अपने टिश्यूज तक पहुँच जाता है। तो ये पूरा चार्ट होता है इसके ट्रैवल करने का। नेक्स्ट पूछा गया है what role does fluid A play in digestion of the of food in humans. अब इसका डाइजेशन में क्या फंक्शन होता है? तो जो लिम्फ होता है, मैंने अभी आपको बताया कि लिम्फ के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होते हैं। लिम्फ के अंदर वाटर होता है, प्लाज्मा, डब्ल्यूबीसी, साथ में मैंने क्या बोला, फैट के ग्लोब्यूल्स भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, फैट के छोटे छोटे ग्लोब्यूल्स। अब देखो फैट जो होता है ना वो ब्लड में सोल्यूबल नहीं होता, ये ब्लड में घुल मिल नहीं सकता। जब डाइजेशन होता है किसी भी चीज़ का, सपोज जब फैट जब डाइजेस्ट होते हैं तो फैट डाइजेस्ट होकर के डायरेक्ट प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट की तरह ब्लड में नहीं जा सकता, ये नहीं हो सकता ये प्रोसेस। तो फैट को कहाँ भेजा जाता है? पहले बॉडी फैट को भेजती है लिम्फ में, तो ये लिम्फ कैरी करता है, फिर ये पूरे प्रोसेस के थ्रू लिम्फ जो होता है हार्ट में ब्लड के साथ तब फाइनली मिक्स करता है। डायरेक्टली ब्लड फैट को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता, तो ये फैट का जो डाइजेशन होता है उसमें हेल्प करता है, मेन इसका ये फंक्शन होता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।